हे एवरीवन, आज के video में हम कवर करेंगे इन सभी और ऐसे ही बहुत सारे डेली यूज़ वर्ड्स को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का video. फर्स्ट वर्ड है इत्तेफाक। इसे हम English में बोलते हैं कोइंसिडेंस। कोइंसिडेंस। गुनगुना, lukewarm, lukewarm. Next one is गुदगुदी। इसे हम English में बोलते हैं टिकल, टिकल। ताक झाँक करना, इसे हम बोलते हैं स्नूप, स्नूप। अपनी नाक घुसेड़ने वाला, हर चीज़ में जिसे घुसना है उसे हम बोलते हैं स्नूपर, स्नूपर। मनमुटाव, बैड ब्लड, बैड ब्लड, या फिर आप बोल सकते हैं टिफ। नेक्स्ट वन इज तरसना, इसे हम English में बोलते हैं longing, longing. Next one is तड़पाना या किसी को बहुत ज़्यादा कष्ट पहुंचाना, इसे हम English में बोलते हैं tantalize, tantalize. Next one is जैसे तैसे या किसी ना किसी तरह, इसे हम बोलते हैं somehow, somehow. Next one is नमक हलाल, इसे हम बोलते हैं faithful, faithful. Next one is खुल्लम खुला, इसे हम बोल सकते हैं स्ट्रेट फॉरवर्डली, स्ट्रेट फॉरवर्डली, या फिर आप बोल सकते हैं फ्रेंकली और ओपनली। नेक्स्ट वन इज़ खुलासा करना, इसे हम English में बोलते हैं टू डिस्क्लोज, टू डिस्क्लोज या फिर reveal, reveal. Next one is थका हारा, इसे हम English में बोलते हैं एग्जॉस्टेड, एग्जॉस्टेड या फिर washed out, washed out. Next one is जल्दबाजी, इसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं haste, haste. Next one is जोर देना, इसे हम English में बोलते हैं emphasize, emphasize. Next one is काम में डूबे रहना, जिसे काम करने की बहुत ज़्यादा लत हो जाती है, उसे हम बोलते हैं workaholic, workaholic. Next one is बाहर का, जो अपना नहीं है, पराया, उसे हम बोलते हैं आउटसाइडर, आउटसाइडर। बढ़ावा देना, इसे हम बोलते हैं टू एनकरेज, टू एनकरेज। बचा हुआ खाना, इसे हम बोलते हैं लेफ्ट ओवर, लेफ्ट ओवर या left over food. Next one is बिकाऊ, इसे हम बोलते हैं सेलेबल, सेलेबल, जिसे हमें सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज जी जान से, इसे हम English में बोलते हैं wholeheartedly, wholeheartedly. Next one is गुमनाम, इसे हम English में बोलते हैं anonymous, anonymous. Next word is फसाना, किसी को फसाना, उसे हम English में बोलते हैं ट्रैप, Trap. Next one is फिजूल खर्च, इसे हम English में बोलते हैं extravagant, extravagant. Next one is लापता, इसे हम English में बोलते हैं missing, missing. That's all for the day. Please इन सभी वर्ड को आप अपनी डेली लाइफ में English में यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट video में।